और एक सवाल था कि आप इसमें पत्तियाँ ज़्यादा डाल रहे हैं सिक्सटी परसेंट और थर्टी फोर्टी परसेंट जो आपने मिट्टी कही है तो प्लांट्स को मिट्टी ऐसी चाहिए जो आ, मतलब उसमें जो ये पत्तियाँ वो डिकम्पोज हो चुकी हों क्योंकि इन डिकम्पो इनको डिकम्पोज करने के लिए चाहिए होता है नाइट्रोजन और प्लांट्स को ग्रो होने के लिए चाहिए होता है नाइट्रोजन। तो जब ये पत्तियाँ मैं यहाँ डाल रहा हूँ तो जो प्लांट के roots को नाइट्रोजन मिलना चाहिए वो उनको ना मिलकर ये जो पत्तियाँ हैं वो नाइट्रोजन ये एब्जॉर्ब कर लेती है। तो नाइट्रोजन ये मतलब जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो पत्तियाँ जल्दी डिकम्पोज करने के लिए जो नाइट्रोजन है वो उन उनकी तरफ मतलब उन पत्तियों के तरफ नाइट्रोजन ज़्यादा होने के वजह से मतलब वो एब्जॉर्ब कर लेती है पत्तियाँ नाइट्रोजन और वो उनको ये जल्दी खाती है। तो इसमें इसके वजह से जो प्लांट है उसको नाइट्रोजन उतना नहीं मिलता और इसको न्यूट्रिशंस उतने नहीं मिलते और ये ग्रो नहीं हो पाता जल्दी। तो इसके लिए मैं एक ही कहूँगा कि मैंने जो अभी सेटअप किया है वहाँ पे मैं जो अभी ड्रम्स, ये ड्रम एक साल डेढ़ साल पुराना है जहाँ पे मैंने इस तरह से लेयर बाय लेयर कर रहा हूँ। तो एक साल आपको इस तरह से ड्रम रखना चाहिए अगर आप मतलब पेशेंस हो उतना तो। तो उस वजह से क्या होता है कि जो नीचे वाली पत्तियाँ होती है वो बेहतर तरीके से डिकम्पोज हो जाती है और उसके बाद उसमें आप कोई प्लांट लगाएँ। ऐसा भी होता है कि यहाँ पे घास उग जाती हैं तो आप उसको काटे ना, वो जैसी हैं वैसे रहने दें, वो एक नाइट्रोजन होल्ड करके रखती हैं अपने roots में और उनके वजह से जो पत्तियाँ वगैरह जो वो अंदर का soil सिस्टम है वो हेल्दी रहता है। तो इनमें मैं और ये जो ग्राफ्टेड वैरायटी मैंने मैंगोस की लाई हैं वो मैं और बाकी ड्रम्स में भी ला, लाऊँगा जो बचे हैं। पर ये मैं समर टाइम के बाद ही करूँगा। अभी विंटर सीज़न जनवरी मंथ शुरू हो चुका है, फिर भी मैं मार्च अप्रैल मई मई तक तो यहाँ पे कुछ नहीं लगाऊँगा और उसके बाद में जो ग्राफ्टेड वेराइटीज़ आती हैं मैंगोस की वो ला के यहाँ मतलब लगाऊँगा। तब तक इनमें जो decomposition प्रोसेस है वो काफ़ी हद तक अच्छी हो जाएंगी।